हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का मैं मेरे चैनल the divine tarot में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खुश होंगे, हैप्पी हैप्पी होंगे। आज की रीडिंग का टॉपिक जो मैं करने जा रही हूँ, ये रीडिंग का टॉपिक है कि आपके पर्सन के मन में क्या चल रहा है इस वक्त, वो क्या सोच रहे हैं, और उसके अलावा ये भी जानेंगे कि अभी इस वक्त उनकी लाइफ में क्या हो रहा है। सारी जासूसी आज के दिन हम करने वाले हैं। बट यहाँ मैंने रखी है pick a card reading आज। Yes, after a long time मैंने current feelings पे pick a card किया है। I hope आप लोगों को पसंद आएगा। जिनको भी कंफ्यूजन होती है पाइल चुनने में, वो दोनों पाइल सुन सकते हैं, ठीक है। कोई भी रिजोनेट करती है तो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अब हर बार की तरह आंखें बंद करें, अपने गुरु, ईश्वर और उस पर्सन का ध्यान करें जिनके कारण इस रीडिंग तक आप पहुँचे हैं। अब आंखें खोलें और जो भी पाइल आपको अट्रैक्ट करे, यानी कि silver HEART जो है पाइल नंबर वन और ये silver STAR जो है पाइल नंबर टू, जो भी अट्रैक्ट करे आप उसे चुन लें, ठीक है। अब मैं शुरू करती हूँ पाइल नंबर वन की रीडिंग, जिन्होंने ये सिल्वर कलर का हार्ट चुना है, ठीक है। यूनिवर्स मुझे गाइड करें, हमारे जो पाइल नंबर वन के व्यूवर्स हैं उनके पर्सन की current feelings क्या है, उनके मन में इस वक्त क्या विचार चल रहे हैं हमारे व्यूवर्स को लेकर, क्या सोच रहे हैं हमारे व्यूवर्स के बारे में वो। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन क्लिक कर दो ताकि अच्छी अच्छी और ब्यूटीफुल रीडिंग्स आप देख सकें। The Devil, Knight of Wands, the Tower, Ace of Swords, Two of Pentacles and Page of Wands. तो मैं सबसे पहले आप लोगों से साइन डिस्कस कर देती हूँ। मुझे साइन दिखाई दे रही है लियो, एरिस, सैजिटेरियस, धनुराशि, और उसके अलावा मुझे दिखाई दे रहा है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन और लिब्रा, aquarius, gemini भी मुझे दिखाई दे रहा है। इनमें से कोई भी साइन आपकी या सामने वाले पर्सन की हो सकती है। एक मिनट, मैंने अभी जस्ट नोटिस किया आपको कार्ड्स नहीं दिखाई दे रहे। एक मिनट, अब I hope आप लोगों को कार्ड्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो मैं आप लोगों को सबसे पहले बता दूं कि मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पास्ट की अगर मैं बात करूं तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि पास्ट में आपने किसी न किसी थर्ड पार्टी से डील किया है। पास्ट यानी कि प्रेजेंट भी हो सकता है, बट मुझे दिखाई दे रहा है ये पास्ट में आप लोगों के अच्छे खासे रिलेशनशिप की जो बैंड बजाई है ना, वो आपके थर्ड पार्टी ने है। कोई ना कोई थर्ड पार्टी आपकी लाइफ में डेफिनेटली है जिनसे आप डील कर रहे हैं। हो सकता है आपके PARTNER के फैमिली वाले हों, या उनकी वाइफ हो, या उनकी गर्लफ्रेंड हो, या हस्बैंड हो, या बॉयफ्रेंड हो, कोई भी हो सकता है जिनसे आप डील कर रहे हैं, जिन्होंने आपकी लाइफ में एक बहुत बड़ी दरार लाई है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट की है, बहुत ज़्यादा रायते फैलाए हैं, जो कि मुझे दिखाई दे रहा है जिसने डेविल का रूप प्ले किया है, जो कहीं ना कहीं डेविल साबित हुए हैं आपकी लाइफ में। मुझे कहीं ना कहीं उनके कारण आपकी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स दिखाई दे रही है जो कि आपके पास्ट में आपके साथ घटी हैं।
आ, मुझे नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी इस तरह दिखाई दे रही है कि ये पर्सन के दिमाग में जिनके बारे में आप ये रीडिंग देख रहे हैं, लड़का लड़की कोई भी हो सकता है, जिनके जिनके दिमाग में मैं देख पा रही हूँ, इनके मन में किसी प्रकार के एक्शन की तैयारी चल रही है। इनके दिमाग में कहीं ना कहीं ऐसा चल रहा है कि ये कोई तरह का एक्शन लेना चाहते हैं आपके लिए, ये फाइट बैक करने की सिचुएशन में मुझे दिखाई दे रहे हैं। मुझे दिखाई दे रहा है इससे पहले आप दोनों ने बहुत सफ़र किया है, आप दोनों ने कहीं ना कहीं एक डिस्टेंस क्रिएट किया है एक दूसरे के लिए, एक मुझे वॉल क्रिएट होते हुए दिखाई दे रही है। चांसेस बहुत ज़्यादा है कि आपके पर्सन ने शायद आपको घोस्ट भी किया, यानी कि ब्लॉक अनब्लॉक या कम्युनिकेशन ऑन ऑफ किए हैं, मुझे इस तरह भी दिखाई दे रहा है। बट अब मुझे दिखाई दे रहा है कि ये पर्सन एक प्रॉपर तरीके से आपके पास आने के लिए तैयारी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। नाइट ऑफ वॉन्ड की एनर्जी मुझे एक तरह का एक्शन दिखाई दे रहा है जिनके बारे में ये बहुत सोच विचार कर रहे हैं, तैयारियाँ कर रहे हैं, प्रिपरेशन इनकी चालू है। मुझे काफ़ी हाईली चांसेस लगते हैं कि इनकी और थर्ड पार्टी के रिश्ते के टूटने का समय आ गया है। कहीं ना कहीं अब ये इस रिश्ते को तोड़ देना चाहते हैं, इसे कम्प्लीटली कट ऑफ कर देना चाहते हैं। इससे ये बहुत ज़्यादा इरिटेटेड हो गए हैं। थर्ड पार्टी ने कहीं ना कहीं कुछ तो ऐसा इनके साथ किया है या ऐसी आंखें खोली हैं जिसके कारण ये पर्स, पर्सन ने कुछ ना कुछ सच्चाई का सामना किया है और ये अब इस रिश्ते के साथ कंटिन्यू नहीं करना चाहते। ये इस रिलेशनशिप में कुछ अलग चाहते थे, वो एक्सपेक्टेशंस इनको कहीं ना कहीं नहीं ले गई जैसा ये चाहते थे, इसलिए रिश्ता टूटने वाला है। ये रिश्ता थर्ड पार्टी के साथ मुझे टूटता हुआ दिखाई दे रहा है। एस ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी मुझे कहती है कि ये कहीं ना कहीं कोई एक्शन ज़रूर लेना चाहते हैं, आपके बारे में सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप उनके दिलो दिमाग पे छाए हुए हो, विक्ट्री चाहते हैं आपके साथ रिलेशनशिप में। इनको चाहिए कि आपका रिलेशनशिप और इनका रिलेशनशिप दोबारा वर्क करे, पर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं स्टेप लेने में, बहुत ज़्यादा झिझक रहे हैं, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं किस मुँह से लौटूं, कैसे आऊं। बहुत सारी चीज़ें इनके दिमाग में माइंडसेट करते हुए दिखाई दे रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं इन्हें बहुत सारी चीज़ों का सामना हुआ है। हालांकि मुझे ये दिखाई दे रहा है कि जब आपके पास कम्युनिकेट करने के लिए आएंगे, ये आपको थर्ड पार्टी के बारे में कुछ नहीं बताएंगे, यानी कि आपको आइडिया भी नहीं दिखाएंगे कि क्या हुआ इनके साथ, क्या बीती, क्योंकि थर्ड पार्टी ने कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर किया है जिससे इनकी आंखें खुली हैं और ये आपके पास आने के लिए रेडी हुए हैं। कहीं ना कहीं इनसे थक कर ये अब आपके पास आने की तैयारी में दिखाई दे रहे हैं, आपके बारे में सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि कंफ्यूज्ड हैं बहुत ज़्यादा, कैसे आऊँ, कैसे करूँ, कैसे बातचीत होगी, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हो रहे हैं। इन्हें कहीं ना कहीं ये भी लग रहा है कि आपकी लाइफ में शायद कोई और आ गया है या शायद कहीं और आपकी बात चल रही है, कुछ ना कुछ ये कंफ्यूज होते हुए दिखाई दे रहे हैं, या चांसेस है कि ये बहुत ज़्यादा उलझ रहे हैं कि इनका आना कैसे पॉसिबल है, ये दोबारा वापस कैसे आपके साथ नई शुरुआत करेंगे। पेज ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी मुझे बता रही है कि कहीं ना कहीं ये न्यू बिगनिंग डेफिनेटली आपके साथ करेंगे। ये आपके रिश्ते का आउटकम है, एक नई शुरुआत, एक नया चैप्टर मुझे खुला खुलता हुआ दिखाई दे रहा है जो आप लोगों का ओपन होगा। एक नई कहानी लिखी जाएगी जो कि बहुत ही बेहतरीन होगी, बहुत ही मज़ा आने वाला है। मुझे लग रहा है कि बहुत ही अच्छा आ, मुझे इनके तरफ से पॉजिटिव वाइब्स दिखाई दे रही है कि बहुत पॉजिटिव वाइब्स के साथ ये आपके पास आने की सोच रहे हैं। बहुत आपके आपके लिए मुझे कहीं हद तक ये डेस्परेट दिखाई दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा डेस्परेटली एक्शन लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। और देखते हैं और क्या होने वाला है आप लोगों के पर्सन के मन में और क्या चल रहा है और क्या करेंगे यूनिवर्स। एक मिनट, हाँ यूनिवर्स मुझे बताएं कि और क्या चल रहा है इनके मन में, इनके भावनाएं क्या है, हमारे जो व्यूवर्स हैं उनके पर्सन की भावनाएं क्या हैं, उनके मन में क्या विचार चल रहे हैं। Justice, page of pentacles and knight of swords. तो बधाई हो, बहुत ज़्यादा बधाई हो, खुश हो जाओ, जहाँ पे भी बैठे हो ज़ोर से जंप मारो और डांस करना शुरू कर दो, क्योंकि आपके पर्सन अब इस रिश्ते में जस्टिस चाहते हैं। पेज ऑफ पेंटिकल का कार्ड और जस्टिस का कार्ड कहता है जो भी लीगल इश्यूज़ अगर आप लोग कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे थे वो सॉल्व हो जाएंगे। अगर आप लोगों को लग रहा था आप लोगों का रिलेशनशिप टूट जाएगा तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। इस रिलेशनशिप में न्याय होते हुए दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं ईश्वर आपकी सुनते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। आप लोगों ने अगर मैनिफेस्टेशन किया है तो मैनिफेस्टेशन वर्क करता हुआ दिखाई दे रहा है। पेज ऑफ पेंटिकल्स और नाइट ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी मुझे बता रहे हैं बहुत क्विक अब ये एक्शन लेने की तैयारी में आ रहे हैं। इनके मन में बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है, ये बहुत ज़्यादा आने के लिए उत्सुक हैं। कहीं ना कहीं आपको मिस कर रहे हैं, आपको हग करना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, आपकी वॉइस मिस करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। और आप लोग सब ने मुझे कहीं ना कहीं ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप लोगों ने ट्विन फ्लेम जर्नी को एक्सपीरियंस किया है। कहीं ना कहीं एक स्पिरिचुअल जर्नी मुझे दिखाई दे रहा है कि आप लोगों ने एक्सपीरियंस की है, जो आप लोगों ने बहुत कुछ सफ़र किया है। थर्ड पार्टी कनेक्शन को डीपली आपने कहीं ना कहीं मुझे ऐसे दिखाई दे रहा है आप थर्ड पार्टी ने आप लोगों को बैडली डैमेज किया, आप लोगों का अपने पर से भरोसा तोड़ने को लगा दिया, आप दोनों में बहुत दूरियां क्रिएट की। बट मुझे कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी इस चीज़ इन चीज़ों में असफल होती हुई दिखाई दे रही है। थर्ड पार्टी का गेम ओवर होता हुआ दिखाई दे रहा है। पेज ऑफ पेंटिकल और नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी मुझे ये भी बता रहा है कि ये आपके पर्सन आपके लिए एक्शन भी लेंगे और इस बार आपके लिए एक प्रपोजल यानी कि एक कमिटमेंट की तैयारी लेकर आने वाले हैं। ये कुछ ना कुछ आपके लिए करना चाहते हैं या कुछ ना कुछ आपको देना चाहते हैं। लाइफ की सारी खुशियां अब आपके कदमों में रखने के बारे में सोच रहे हैं। बहुत ही स्वीट और बहुत ही पॉजिटिव एनर्जीज मुझे इनकी दिखाई दे रही है। एक नई शुरुआत, एक नई कहानी दिखाई दे रही है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये पर्सन ट्रैवलिंग के भी चांसेस मुझे दिखाई दे रहे हैं, शायद ट्रैवल करके आएंगे या आपके और उनके आने के बाद आप ट्रैवल करने जाएंगे। कहीं ना कहीं ट्रैवलिंग आप लोगों के कार्ड्स में मुझे दिखाई दे रही है। चांसेस है कि ड्राइव पे ले जाएंगे, कहीं ना कहीं मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है। कोई नई शुरुआत डेफिनेटली होने वाली है। ये एक लाइफ की न्यू बिगनिंग, एक नया चैप्टर शुरू होने की तैयारी है, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। तो सब लोग खुश हो जाओ, बहुत ही अच्छे कार्ड्स आए हैं पाइल नंबर वन वालों के लिए, बहुत ही बेहतरीन कार्ड्स हैं। इनफैक्ट अगर आप लोगों को रीडिंग रिजोनेट हुई है तो आप लोग जल्दी से मस्त वाला लाइक चिपका दो और कमेंट बॉक्स में मुझे मैसेज कर दो कि येस I am waiting, या जो भी आप अपनी तरफ से मुझे बताना चाहते हैं आप मुझे बताएं, ठीक है। और रिजोनेट हुई कि नहीं हुई वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा, मुझे अच्छा लगता है। और अगर पर्सनल रीडिंग करवानी है तो मैंने वीडियो के दाएं बाएं ऊपर नीचे कहीं ना कहीं व्हाट्सअप नंबर ज़रूर मेंशन किया है, व्हाट्सअप करें, कॉल ना करें। पर्सनल रीडिंग बिल्कुल फ्री नहीं है, उसके चार्जेस लागू होते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने डिटेल्स दे रखी है। अगर किसी तरह का डोनेशन करना चाहते हैं पेट्स या सीनियर या एडल्ट्स या कुछ भी ऐसे मजबूरों के लिए जो लोगों के पास हेल्प पॉसिबल नहीं है तो DONATION के लिए भी मैंने नंबर नीचे वीडियो के ठीक नीचे दे रखा है, आप उसमें डोनेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं साईं बाबा आपसे क्या मैसेज देना चाहते हैं। पाइल नंबर वन व्यू वन वाले व्यूवर्स जो हैं उनके लिए साईं बाबा क्या मैसेज देना चाहते हैं। उनके आने की तैयारी कब तक है वो तो मैंने आपको बताया ही नहीं, मैं आप लोगों को बता देती हूँ। उनके काफ़ी ज़्यादा हाईली चांसेस लग रहे हैं कि वो दिसंबर के फर्स्ट या सेकेंड वीक तक आ ही जाएंगे, आप लोगों से कनेक्ट हो जाएंगे। कहीं ना कहीं रिकन्सिलेशन की पॉसिबिलिटीज़ मुझे दिखाई दे रही है दिसंबर फर्स्ट और सेकेंड वीक तक, उससे पहले भी हो सकता है। वैसे हड़ बनिए और कर्म, हमारा केवल अच्छा होना पर्याप्त नहीं है, हड़ और निश्चय बनिए, यानी कि ज़िद्दी बनिए थोड़े से। आप अपने लिए लाइफ में कुछ डिसाइड किए, हमेशा ये ना सोचे कि अच्छा ही अच्छा होगा और उसके लिए अच्छाई के लिए बार बार झुकाव ना कर ले, यानी कि अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट और डिग्निटी को ना गिराएं, अपने आप की वैल्यू समझें, इंपॉर्टेंट समझें। ऐसा ना हो कि आपके पर्सन आ रहे हैं आपके सामने कमिटमेंट के साथ डिमांड्स भी रख रहे हैं और आप उसको अप्रूव कर देते हैं कि ठीक है चलेगा, मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट गई तो गई, डिग्निटी गई तो गई, आप तो मेरे हो गए ना, ऐसा नहीं चलेगा। आप अपनी कंडीशंस और अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को इंपॉर्टेंस ज़रूर दें। दूसरा कहता है कार्ड, कर्म कार्य कारण भाव है, सज़ा नहीं। जो आपके कर्म हैं आप उन्हें करते रहें, अपने डायरेक्शंस को फॉलो करें, गोल्स टारगेट्स जो भी आपके माइंड में है या जो भी जॉब चल रहा है, घर की जिम्मेदारियां हैं, उस पर पूरा फोकस लगाए रखें। ऐसा ना करें कि खिड़की पे बैठ गए हैं और कंटिन्यू ताड़ ही रहे हैं कि अब आया, ले अभी आया, अब तो आ ही गया, ये काम ना करें। इसके अलावा अपने दूसरे कामों पर ध्यान दें, कर्मों पर ध्यान देते रहें और अपने कर्म अच्छे रखें, जितना हो सके लोगों की मदद करें, कुछ लोगों की हेल्प करें और पॉजिटिव सोचें। किसी को बद्दुआ देना या उल्टी सीधी बात बोलने को अवॉइड करें, कहीं ना कहीं वो आपके कर्मा को इफ़ेक्ट कर जाता है, इसलिए अच्छी अच्छी सोच रखें, ऐसा साईं बाबा आपसे कहते हैं। और अब देखते हैं मूनोलॉजी कार्ड से आपके लिए क्या मैसेज है। मूनोलॉजी कार्ड से बताएं यूनिवर्स क्या मैसेज देना चाहेंगे आप। A new romantic cycle is beginning. अभी आप लोगों की लाइफ में न्यू साइकिल बिगन होने वाली है, एक नया रोमांटिक चैप्टर शुरू होने वाला है। बहुत रोमांस और बहुत फ्लर्टिंग वगैरह होने वाली है, एक दूसरे को खींचा तानी और खट्टी मीठी बोलते हैं ना, प्यारा सुनहरा पल आने वाला है आप लोगों का। वापस जो चीज़ें आपने खोई हैं उससे दुगनी तरीके से मुझे रिटर्न होते हुए दिखाई दे रही है। Take time to breathe out, ज़रा सांस ले ले, यूनिवर्स आपसे कह रहा है सांस ले लो यार, बहुत स्ट्रेस ले लिया, बहुत रोए धोए, अब समय आ गया, अब अपने आप को थोड़ा रिलीज़ करो, थोड़ा रिलैक्स करो, थोड़ा चिल आउट करो यार, ऐसा यूनिवर्स आपसे कहते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब देखते हैं आप लोगों के लिए क्या स्वीट मैसेजेस हैं आपके पर्सन के, क्या आपसे कहना चाहते हैं या यूनिवर्स आपको क्या मैसेज देना चाहती है।
इतने काफ़ी रहेंगे, ठीक है। सपोर्ट, आप या तो किसी का सपोर्ट बनिए या लोग आप लोग मतलब कोई ना कोई आपका सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कोई भी इंसान हो सकता है, आपकी फैमिली या आपके पार्टनर खुद आकर आपका सपोर्ट बन सकते हैं। ये हाथ मुझे दे दे ठाकुर, आपके पर्सन आपका हाथ मांगने आने वाले हैं। इस बार नहीं नहीं हाँ बोलना, ठीक है। हैव फेथ, भरोसा रखें, पूरा विश्वास रखें, आपके साथ सब अच्छा होने की तैयारी है, ठीक है। भरोसा मत खोएं अपना। ग्रैटिट्यूड, ईश्वर को बार बार थैंक यू बोले हर एक चीज़ के लिए। Thank you universe, thank you angels, thank you God, बार बार बोले। मन में एक अच्छी इच्छा रखें, अच्छी भावना रखें, बार बार ईश्वर को बोले जो भी मुझे दिया उसके लिए धन्यवाद, मैं आपको कोटि कोटि प्रणाम करता हूँ और थैंक यू सो मच. लड़का लड़की जो भी हैं वो धन्यवाद ज़रूर करें। जो भी उनकी लाइफ में अच्छा चल रहा है उसके लिए ग्रैटिट्यूड फील करें, यानी कि शुक्र महसूस करें। नेगेटिव चीज़ों पर जितना हो सके अवॉइड करें, ध्यान न दें, ठीक है। Magic is about to happen, ये मेरा डांस है, देखो मैं खुश हो रही हूँ, मैजिक होने वाला है। <laughs> लाइफ में चमत्कार होता हुआ दिखाई दे रहा है, तो खुश हो जाओ, नाचो गाओ। फंस गया हूँ तो फंस तो गए थे, अब कहीं ना कहीं इनकी दिमाग बोलते ना, जो अक्ल है इनकी ठिकाने आने वाली है, तो खुश हो जाओ। पर मैंने आपको बताया ना, थर्ड पार्टी के बारे में बताएंगे नहीं आपको खुल के कि क्या हुआ उनके साथ। तुम ठीक हो, अब इनको आपकी चिंता हो रही है, बहुत ज़्यादा प्यार आ रहा है, उमड़ उमड़ के फूट फूट के प्यार आ रहा है इनको अब आप पे। मैं आ रहा हूँ, लो अब बता रहे हैं, मैं तो बता चुकी हूँ ऑलरेडी, है ना। आ रहे हैं आपके पर्सन जल्द ही वापस, लड़का लड़की कोई भी है आपकी लाइफ में दोबारा वापस आ रहे हैं। कर्मा प्लेट, कर्मा ने अपना काम कर दिया, आप थैंक यू यूनिवर्स ज़रूर बोलें, ठीक है। आप में से कितने लोगों को एंजल नंबर्स दिखना शुरू हो चुके हैं? Triple one, triple two, triple three. Triple two वैसे दिखे तो बहुत अच्छा, ट्रिपल टू यानी कि रिकन्सलेशन होने वाला है, और ट्रिपल वन एक न्यू बिगनिंग की तैयारी है। और ऐसे बहुत सारे जो आंसर्स हैं कि एंजल नंबर्स क्या हैं, मैंने कम्युनिटी पोस्ट पे दे रखे हैं, आप लोग जाकर चेक कर सकते हैं। अगर आप लोग को एंजल नंबर्स दिख रहे हैं या बटरफ्लाइज दिख रहे हैं तो समझ जाइए एक शुभ संकेत हो गए हैं, अब आप लोगों की लाइफ में बहुत अच्छा खासा चेंज आने वाला है। ट्रैवल, ट्रैवलिंग मैंने आपको बताया ना, ट्रैवल करके या तो वो आएंगे या तो आप लोग ट्रैवलिंग करके कहीं जाने वाले थे। तो यही है पाइल नंबर वन की रीडिंग। आई होप आप लोगों को रीडिंग पसंद आई हो। रीडिंग पसंद आई तो मस्त वाला लाइक चिपका दो, कमेंट बॉक्स में मेंशन करो रिजोनेट हुई या नहीं हुई रीडिंग। सब्सक्राइब करें अगर नए हैं मेरे चैनल पर, और उसके अलावा शेयर करें अगर आपको लगता है किसी और की प्रॉब्लम आप इस तरह शेयर कर कर सॉल्व कर सकते हैं तो। और यस, अगर आप लोगों को पर्सनल रीडिंग करवानी है तो पर्सनल रीडिंग के लिए मैंने डिटेल्स दे रखे हैं अपने वीडियो और ठीक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। पर्सनल रीडिंग बिल्कुल फ्री नहीं है, उसके चार्जेस लागू होते हैं और आप उसे सिर्फ व्हाट्सअप करें, कॉल बिल्कुल करने को अवॉइड करें क्योंकि कॉल से रीडिंग डिस्टर्ब हो जाती है, ठीक है। आई होप आप लोगों को काफ़ी क्लैरिटी मिल गई। और हाँ, डोनेशन करना चाहें कुछ पेट्स के लिए या एडल्ट्स के लिए या जिनकी भी मदद करना चाहें, बाहर जाना मुश्किल है, किसी की मदद करना मुश्किल है, तो डोनेशन के लिए मैंने नंबर नीचे मेंशन कर दिया है, उस पर क्लिक करें, उस पर Google Pay, Paytm कुछ भी कर सकते हैं और ज़रूर मेंशन करें कि वो डोनेस, DONATION PURPOSE के लिए है ताकि उसे डोनेट किया जाए, ठीक है। तो चलती हूँ, लव यू, बाय। अब आते हैं पाइल नंबर टू पे, जिन्होंने चुना था ये प्यारा सा silver star, ठीक है।
अब देखते हैं इनकी रीडिंग के बारे में, इनके पर्सन इनके बारे में क्या सोच रहे हैं। ओके, चलो यूनिवर्स लग जाएं काम पर। आप बताएं कि इनके जो पर्सन हैं, हमारे जो व्यूवर्स हैं पाइल नंबर टू वाले, उनके बारे में बताएं कि उनकी current feelings क्या है हमारे व्यूवर्स के लिए, क्या चल रहा है उनके मन में, क्या एक्शंस लेंगे, क्या होने वाला है यूनिवर्स, सब मुझे अच्छे से खुलकर बताएं, कोई बात ना छुपाएं, सब कुछ खुल खुल के बताएं, ठीक है। वैसे पाइल नंबर वन वालों की रीडिंग बहुत बढ़िया ये ज़रूर चेक करिए अगर आप लोगों को मन करे तो। Knight of Wands, Nine of Pentacles, Two of wow, Two of Cups, okay, Seven of Pentacles, Ten of Cups, superb, Four of Wands. खुश हो जाओ, नाचो गाओ। पाइल वन से ज़्यादा बेहतरीन वीडियो आप लोगों की अभी जो रीडिंग है मैं देख रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा बेस्ट। मुझे लगा पाइल नंबर वन ज़्यादा बेस्ट निकली, बट नहीं, आप लोगों ने तो कंपटीशन दे दिया यहाँ पर। मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन की लाइफ, आप अगर मैं पास्ट की बात करूँ तो आप दोनों की लाइफ में बहुत ज़्यादा हैपनिंग चीज़ें चल रही थी, शायद घूमना फिरना भी बहुत होता था, बहुत ज़्यादा हैपनिंग चीज़ें आप लोग करते रहते थे, रोमांस था, एक मैजिक था, एक अलग ही फीलिंग थी जो आप लोग महसूस करते थे। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप में से काफ़ी लोगों की ऑलरेडी अपने पर्सन से कम्युनिकेशन हो गई है, या तो चांसेस है कि इनको जल्द से जल्द कॉल आने वाला है। आप लोग ऑलरेडी मुझे उस फेस पे दिखाई दे रहे हो जहां आप लोगों के रिकन्सलेशन के चांसेस दिखाई दे रहे हैं, ऑलरेडी आपके योग बने हुए दिखाई दे रहे हैं। बहुत हाईली चांसेस है कि आप लोगों का कम्युनिकेशन या तो हो गया या तो कुछ ही दिनों में हो जाएगा। मुझे मैक्स मैक्स दिखाई दे रहा है कि दो हफ्ते के अंदर आप लोगों का रिकन्सलेशन पॉसिबल है, क्योंकि आपके पर्सन राइट now मुझे बहुत हैप्पी दिखाई दे रहे हैं, बहुत खुश दिखाई दे रहे हैं और मुझे आपको लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड एक्साइटमेंट में दिखाई दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। आपको आपको दिखाएंगे नहीं, कहीं ना कहीं सरप्राइज़ देने वाले हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। आप एक्सपेक्ट भी नहीं करेंगे, अचानक आपकी लाइफ में आएंगे और आप झूमने लगेंगे बहुत ज़्यादा खुशियों से। खुशियों से तो आप इतने इतने ज़्यादा मुझे गदगद होते हुए दिखाई दे रहे हैं कि मैं क्या बताऊँ। मुझे दिखाई दे रहा है आप में से काफ़ी लोग अगेन फर्स्ट पाइल के लिए भी आया था, सेकंड पाइल के लिए भी आया है कि ट्विन फ्लेम जर्नी से गुजर रहे हैं आप लोग, और सोलमेट भी, दोनों ही जर्नी आप लोगों के लिए दिखाई दे रही है। आप लोगों का रिलेशनशिप एकदम ब्यूटीफुल है, बहुत लव है इसमें। आपके पर्सन आपको जितना प्यार देना चाहते हैं उतना ही आप देते आए हैं। दोनों एक दूसरे को समझते हैं, दोनों एक दूसरे को अंडरस्टैंड करते हैं, दोनों को हर एक बोलते ना, अगर एक को पेन हुआ तो दूसरे को फील हो जाता है, ऐसा वाला कनेक्शन है, बहुत ही अलग लेवल का कनेक्शन है। एंजल्स आप लोगों के ऊपर कृपा बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं और शादी आप लोगों के कार्ड्स में दिखाई दे रही है। इससे ब्यूटीफुल कार्ड्स तो मैंने कभी देखे ही नहीं होंगे। शादी आप लोगों के इसमें दिखाई दे रही है, कमिटमेंट दिखाई दे रहा है, एक फैमिली बसते हुए दिखाई दे रही है, ढेर सारी खुशियाँ दिखाई दे रही है, बहुत सारा प्यार दिखाई दे रहा है। ये पर्सन आपको लड़का लड़की जो भी हो सकते हैं, आप जिनके भी देख रहे हैं, मुझे कहीं ना कहीं दिखाई दे रहा है ये पर्सन आपको वाइफी या हस्बैंड मटीरियल समझते हैं। इस तरह का इनका विचार है कि इनके साथ तो यार सिर्फ घर ही बसाना चाहिए, आपके लिए घर बसाते हुए सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको एक घर देना चाहते हैं, एक रिश्ता देना चाहते हैं, एक कमिटमेंट देना चाहते हैं, ढेर सारा प्यार देना चाहते हैं। मुझे इस तरह दिखाई दे रहा है इस पर्सन की भावनाएं बहुत एक्साइटेड है आपको लेकर।
कहीं ना कहीं इस पर्सन ने आपके साथ बहुत चालाकियाँ की है, मुझे दिखाई दे रहा है। इससे पहले आपको बहुत परेशान किया है, बहुत तकलीफ़ें दी है, बहुत रुलाया है और मुझे अभी भी इनकी एंट्री किसी तरह के सरप्राइज़ से कम नहीं लग रही। मुझे लग रहा है ये सरप्राइज़ देंगे आपको, कहीं ना कहीं अचानक से आपके सामने आकर खड़े हो जाएंगे, ऐसा मुझे कुछ दिखाई दे रहा है। जैसे कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि आप में से काफ़ी लोगों ने या तो ढेर सारी प्रार्थनाएँ की या तो मैनिफेस्टेशन किया है, वो कहीं ना कहीं पूरी होते हुए दिखाई दे रही है। बहुत ही बेहतरीन कार्ड्स है। Again I am seeing this. मुझे दिखाई दे रहा है कि हाँ, थोड़ा संकोच तो अभी भी कर रहे हैं आपके पर्सन की बात कैसे की जाए, कैसे आपसे अप्रोच किया जाए। चांसेस है कि वो आपको पहले ही हिंट दे रहे हैं या आपको बार बार ब्लॉक अनब्लॉक कर रहे हैं, कुछ ना कुछ उनका चल ज़रूर रहा है। मुझे स्टॉकिंग भी दिखाई दे रही है और मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि ये सोच रहे हैं कि कहीं इसके लाइफ में कोई और तो नहीं आ गया या आ गई, कहीं ये मुझे भूल तो नहीं गया। बहुत ज़्यादा सोच भी रहे हैं पर फिर भी कहीं ना कहीं एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं। ये आपसे शादी करना चाहते हैं और जल्द से जल्द आपके साथ घर बसाना चाहते हैं। बहुत लोगों के लिए लिविंग रिलेशनशिप का ऑफर आता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर किसी तरह का मनमुटाव है तो वो ख़त्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। आपके हक में कहीं ना कहीं मुझे फैसला दिखाई दे रहा है। आप लाइफ में एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि इतनी अच्छी हैपनिंग चीज़ हो जाएगी, कहीं ना कहीं बहुत कुछ अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है। फिलहाल आपके कार्ड्स में मुझे कहीं थर्ड पार्टी नहीं दिखाई दे रही है, इसलिए मैं थर्ड पार्टी का कहीं कोई जिक्र नहीं कर रही हूँ। मैं और देखती हूँ और क्या होने वाला है आप लोगों के साथ, क्या और current feelings है और क्या भावनाएँ हैं इनके पर्सन की, मुझे यूनिवर्स बताएं इनकी क्या भावनाएं हैं, क्या सोच रहे हैं हमारे व्यूवर्स के बारे में, इनके पर्सन बताएं, इनके पार्टनर क्या सोच रहे हैं। The Chariot, Nine of Swords, the Star. Okay, मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो मुझे ये दिखाई दे रहा है कि अब ये रिलेशनशिप को एक नाम देना चाहते हैं और इस इस रिलेशनशिप में कोई बैलेंस चाहते हैं। ये बहुत ज़्यादा मुझे स्ट्रॉन्ग तरीके से आते हुए दिखाई दे रहे हैं। इन्होंने अपनी स्पिरिचुअल जर्नी एंड की है, यानी कि बहुत ज़्यादा इन्होंने खुद को हील किया, इन्होंने बहुत स्पेस ली, बहुत समय लिया। लड़का लड़की कोई भी हो सकते हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है इन्होंने बहुत समय ले लिया, बहुत समय लगाया आप तक पहुँचने के लिए, अपने आप की स्पेस ली, अपने आप को कहीं ना कहीं हील किया, खुद को वापस स्पिरिचुअल किया, ईश्वर के प्रति या तो जानवरों के प्रति थोड़ा सौंपा, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। कुछ ना कुछ इन्होंने प्योरिटी अपने अंदर की, कहीं ना कहीं योगा या मेडिटेशन का पार्टिसिपेट किया, कुछ ना कुछ स्पिरिचुअल लेवल पे मुझे दिखाई दे रहे हैं इन्होंने कुछ पार्टिसिपेशन किए और अब ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होकर आ रहे हैं। नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी मुझे दिखाई दे रहा है कि आपको लेकर ये बहुत रात रात तो सोए भी नहीं है, बहुत ज़्यादा इन्होंने स्ट्रेस लिया है। इन्हें इस बात की चिंता है कि आप भी शायद सेम ही हाल से गुजरे होंगे, कहीं ना कहीं उन्होंने आपको हर्ट किया, आपको तकलीफ़ें दी, इनको इन चीज़ों का एहसास होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। बहुत ज़्यादा इनको आपके लिए आ, मुझे एक पॉजिटिविटी दिखाई दे रही है। The star का कार्ड कह रहा है कि अचानक से चमकता हुआ रिश्ता वापस शुरू होगा, कहीं ना कहीं ये पॉजिटिव होंगे।
इनके हेल्थ इश्यूज़ मुझे दिखाई दे रहे हैं, थोड़े ना थोड़े हेल्थ इश्यूज़ हो रहे हैं और ये आपको लेकर भी बहुत ज़्यादा कंसर्न है, बहुत ज़्यादा चिंतित होते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। बट अब आएंगे ज़रूर, मुझे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। आने का समय मुझे मैक्स टू मैक्स दो हफ्ते दिखाई दे रहे हैं। इनके आने की तैयारी शुरू करें और जल्द से जाकर सलोन वलोन में जो भी करवाना है, दाढ़ी बनवानी है, आईब्रो शेपिंग करवानी है, जो भी करवाना है यार करवा डालो जल्दी से। बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट मेरे को दिखाई दे रहा है। मैं तो बहुत हैप्पी हूँ आप लोगों के लिए। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा रिकन्सलेशन होता है या, या क्या रिजोनेट हो गया, मुझे ज़रूर बताइए, ठीक है। या एंजल नंबर्स दिख रहे हैं क्या आप लोगों को? अगर एंजल नंबर्स दिख रहे हैं तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलो अब देखते हैं साईं बाबा आपसे क्या कहना चाहते हैं। साईं बाबा मुझे बताएं हमारे व्यूवर्स के लिए आपके पास क्या मैसेज है। जो पाइल नंबर टू जिन्होंने चुना उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहते हैं साईं बाबा? ओम साई राम। पीड़ा से गुजर कर ही महान आत्माएं अधिक उन्नत होती हैं, यानी कि जो लाइफ से आपने सफ़र किया ना, जो पीड़ा आपने सफ़र की, जो चीज़ें, जिन चीज़ों से आप गुजरे हो उनसे आपने कुछ सीख लिया है। अब लाइफ में आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। देवी एकारूप एक रूपा, परमात्मा एक है। परमात्मा तक पहुंचने के लिए कई अलग-अलग रास्ते हैं। हम सब परस्पर जुड़े हैं। हमारा अधिक आत्मा स्तर स्तर संबंध है, यानी कि ये बोल रहे हैं परमात्मा एक है। आप लोगों को ये समझना पड़ेगा, जो भी लाइफ की एक जर्नी होगी ना, ये देखिए साइकिल्स दिखा रहे हैं, ये जो साइकिल चली ना उसका एक कारण होता है, एक मूल कारण होता है। लाइफ में जो चीज़ें घटती है वो सबका एक रीज़न होता है। आप लोग शायद अलग-अलग धर्मों में मानने लग गए, कहीं ना कहीं आप में से <laughs> कुछ लोगों ने तो हर धर्म के भगवानों को बोलते हैं ना खोज निकाला, पूजा पाठ कर ली, यूनिवर्स को पकड़ा, फिर कभी जीसस को पकड़ा, कभी अल्लाह को पकड़ा। आप लोगों ने अलग-अलग धर्मों को फॉलो किया। साईं बाबा कह रहे हैं अलग-अलग धर्मों को फॉलो करके क्या फ़ायदा, परमात्मा तो हमेशा एक ही है, ईश्वर तो सभी के एक है। तो आप चाहे जिनसे भी प्रार्थना करें, आपकी प्रार्थनाएं सफल ज़रूर होंगी और इस बात पे भरोसा करें कि ईश्वर आपको सुन रहा है। और हो सके तो कुछ लोगों की मदद करें। और हाँ, अगर कुछ लोगों की मदद करने में अगर आप इंटरेस्टेड हैं और बाहर नहीं जा पा रहे हैं, बाहर जाना मुश्किल है या किसी की हेल्प करना मुश्किल है, तो DONATION के लिए भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर मेंशन किया है, लेकिन स्पेसिफाई ज़रूर करें अगर पेमेंट करते हैं तो कि DONATION PURPOSE आप लोग मेंशन करेंगे तो वो फिर सिर्फ DONATION के लिए दिया जाएगा, ठीक है। यूनिवर्स अब मुझे बताया, मूनोलॉजी से निकालेंगे हम लोग आज। यूनिवर्स मुझे बताया हमारे पाइल नंबर टू वाले व्यूवर्स के लिए क्या मैसेज है आपके पास, क्या गाइडेंस है, क्या मैसेजेस हैं। जल्दी से लाइक कर दो यार वीडियो अगर वीडियो पसंद आ रही है, क्योंकि यार रीडिंग तो बहुत ही बढ़िया है आप लोगों की। एक्सपेक्ट अ पावरफुल चेंज, मैंने देखा, मैंने बोला ना सरप्राइज है आपके लिए, लाइफ में कुछ चमत्कार होगा, अचानक से सब कुछ आपके हित में हो रहा है। एक्सपेक्ट अ पावरफुल चेंज, पूरी इस विश्वास के साथ वेट करें, अब आपकी लाइफ में ना बहुत ही ज़बरदस्त चेंज आने वाला है। वेट करेगा मतलब ये नहीं कि दरवाजे पर जाकर ही खड़े हो जाए, दरवाजे पर जाकर खड़े रहने को नहीं बोल रही हूँ, बस कह रही हूँ कि वेट करें और अपने काम पर ध्यान दे दे रहे। Look at the bigger picture, छोटी छोटी चीज़ों पर फोकस करना बंद करें, थर्ड पार्टी के डीपीज देख के उदास होना बंद करें। अगर उनको देख रहे हैं और दुखी हो रहे हैं, या आपको उनके डी अपने पर्सन के डीपीज देखने को ऐसा लग रहा है कि अरे यार वो मेरे साथ क्या कर रहा है, या उसने लास्ट लास्ट टाइम आपके साथ क्या किया, ये सब पे ना फोकस करके आने वाले समय पे फोकस करें, अपनी आने वाली बड़ी पिक्चर पे ध्यान दें। छोटी छोटी चीज़ों को अब थोड़ा रिलीज़ कर दें, जाने दें और भूल जाएं, ठीक है। अब आगे बढ़ने की तैयारी करें। उसने मुझे क्या बोला, इसने मुझे क्या बोला, इसमें ना पड़े, ठीक है। नहीं तो आप लोगों की सोच है इसने मेरी चोटी खींची, इसने मुझे ऐसे मारा, ये सब सोच ना सोचकर आगे बढ़ने के बारे में सोचें, ठीक है। अब देखते हैं आप लोगों के लिए आपके पर्सन ने क्या मैसेज दिया है या यूनिवर्स आपको क्या बताना चाहती है। स्ट्रेंथ, अपने आप को बहुत स्ट्रांग रखें। रुकिए मैं फोकस कर देती हूँ, ठीक, एक मिनट। हाँ, स्ट्रेंथ, खुद के अंदर की स्ट्रेंथ को बढ़ाएं और जगाएं। आई होप आपने ऑलरेडी खुद को बहुत स्ट्रांग कर दिया है, बहुत ज़्यादा और स्ट्रांग रहने की ज़रूरत है, बहुत कुछ हैपनिंग तभी होगा। तेरे दर पर सनम चले आए, तू न आया तो हम चले आए। ये रिकन्सिलेशन का सॉन्ग है, सॉन्ग ज़रूर सुनिएगा, ये आपसे कनेक्टेड है। ये हसी वादियाँ, ये खुला आसमां, आ गए हम कहाँ, ये मेरी जाने जा। हनीमून पे जाने वाले हैं, क्योंकि शादी तो वैसे भी कर ही रहे हैं, शादी का प्रपोजल तो दिखाई दे ही रहा है, हनीमून पे जाने के लिए ये सॉन्ग है, ठीक है। अकेला हो चुका हूँ, अकेले हो गए हैं इसलिए आपके पास लौट रहे हैं। कहीं ना कहीं ये अकेलापन इन्हें मार रहा है, किल कर रहा है कहीं ना कहीं, और इसलिए ये आने वाले हैं। चेंज, एक बड़ा बदलाव इनके अंदर देखेंगे, अलग ही लेवल का कमिटमेंट देंगे, अलग ही लेवल का एक्सप्रेस करेंगे खुद को, बहुत रोमांटिक होने वाले हैं मुझे ऐसा लग रहा है। हिंट, मैंने कहा था ना, हिंट करके चेक तो ज़रूर करेंगे। ऑलरेडी आप में से काफ़ी लोगों को ना ब्लॉक अनब्लॉक या कुछ ना कुछ कर रहे हैं, स्टेटस देख रहे हैं, कुछ ना कुछ हो ज़रूर रहा है हैपनिंग। मिसिंग योर वॉइस, आपकी आवाज़ को मिस कर रहे हैं, आपकी आवाज़ को बहुत याद करते हैं ये। अगर तुम साथ हो, आपका साथ मिस कर रहे हैं, इसीलिए तो अकेला फील कर रहे हैं खुद को। बोलते हैं ना दुनिया के कितने लोगों से क्यों ना मिल जाए, पर वो अकेलेपन, वो कमी का एहसास ना जो पूरा होना चाहिए ना, कंप्लीट होना चाहिए, वो आप ही से मिल पाएगा उनको। ऐसा है उनका जीवन। आंखें खुल गई, खुलनी ही थी मेरे दोस्त, खुलनी ही थी। आखिर कब तक आप उनको तकलीफ़ देकर आगे खुश रह पाते। आई नीड यू, ये आपकी ज़रूरत का एहसास करने लगे हैं। इनको कहीं ना कहीं आपकी ज़रूरत बहुत ज़्यादा लगने लगी है, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड फील कर रहे हैं आपके प्रति। इज़्ज़त, अब आपकी इज़्ज़त बढ़ने वाली है, ये आपकी कदर समझ रहे हैं, कदर करने वाले हैं। लास्ट है ट्रैवल, यार फर्स्ट पाइल के लिए भी सेम, आपके लिए भी सेम। ट्रैवल, ट्रैवलिंग करने वाले हैं आप लोग। हनीमून तो मैंने वैसे ही बता दिया, या तो आपके पर्सन ट्रैवल करेंगे या तो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है शायद, तो आप लोग देख लीजिएगा, आप लोगों को ज़्यादा पता। तो ये थी पाइल नंबर टू की रीडिंग। आई होप आप लोगों को रीडिंग पसंद आई है। अगर रीडिंग पसंद आई है तो मस्त वाला लाइक ज़रूर चिपका दें। और उसके अलावा एक मिनट में फोकस ठीक कर रही हूँ, मुझे लगता है फोकस गया, ठीक है आई गेस. और मस्त वाला लाइक चिपकाने के अलावा अगर पर्सनल रीडिंग करानी है तो वीडियो पे डिटेल्स दे रखी हैं, और उसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स दी है। पर्सनल रीडिंग बिल्कुल फ्री नहीं, उसके चार्जेस लगते हैं। और व्हाट्सअप करें, कॉल बिल्कुल ना करें। उसके अलावा शेयर करें अगर आपको लगता है किसी की हेल्प हो सकती है शेयर करने से। सब्सक्राइब कर दें जल्दी से। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि कितनी रिजोनेट हुई आप लोगों की रीडिंग। ठीक है, तब तक स्माइल करते रहें, मुस्कुराते रहें और अपनी तैयारी शुरू कर दें, ठीक है। Bye, take care, be strong, love you, bye.